हेलो गाइज हेल्दी पिंच में आपका स्वागत है आज में बात करेंगे कि रोजाना वर्क आउट एक्सरसाइज करने से आपकी बॉड़ी में क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं चलिए शुरू करते हैं पहला फाइदा है कि रोजाना एक्सरसाइज करने से पिल गुड़ होर्मोन्स रिलीज होते हैं जिससे कि आपको बहुत ही अच्छा और कॉन्फरेंट महसूस होता है पॉजिटिविटी से आप भर जाते हैं अपने होर्मोन्स को नाशुरी बालंस करने के लिए एक अल्रेटी की वीडियो बनी होई है आप उसे आई बटन हैं डिस्क्रिप्शीन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हैं दूसरा फाइदा है कि रोजाने एक्सराईज करने से अपकी सेक्स ड्राइब बहुत ही बढ़ जाती हैं आपकी सेक्स लाइव बहुत ही जादा अच्छी हो जाती है फ आपने आप में बहुत ही जादा कॉनफेरन्ट और अच्छा मैंसूस कर दे जासे कि में पहले भी बताया, आपके अद्टोस्टरोन लेवल्स भढ़ते हैं, जो कि आपके एनपके लेवल, मूद और सेख्स ड्राइप को इंक्रीज करते हैं. तीसरा फाइदा है कि फिजिकल अक्टिविटी करने से PMS याने की Premenstrual Syndrome में बहुत ही फाइदा मिलता है. तो अगर females रोजाना exercise करते हैं तो उनको periods के time पे थोड़े कम cramps आएंगे, उनका mood swings थोड़ा कम होगा and वो थोड़ा mentally भी अच्छा फीड करेंगे. इस्पेशले योगा बहुत ही कालगर माना जाता है अगर Premenstrual Syndrome के हम बात करें तो कुछ ऐसे आसन है जो जिसे करके हम उस दिन की पीड़ा को थोड़ा कम कर सकते हैं. तो अगर आपको योगा सेशन्स लेने हैं हमारे साथ तो आप हमें कॉन्टाक्ट कर सकते हैं हमारे सोचल मेरिया हारिस के या फिर आप कॉमेंट भी डाव सरकते हैं. आपकी memory बहुत अच्छी होती है और आपके cognitive functions जैसे की attention span, concentration ये सारी चीज़े भी बढ़ती हैं. Exercise एक natural anti-depressant माना जाता है तो अगर आप या आप मेंसे कोई भी किसी भी mental disorder से गुजर रहे हैं तो आप अपनी life में exercise को जरूर से शामिल करें. Walking और meditation इसके लिए काफी कारगर माना जाता है. Exercise करना stress को फूली थरा से कम कर देता है. रोजाना exercise करने से आप अच्छे दिखते हो, स्ट्रॉंग दिखते हो और आपका हर काम में मन लगता है. जिसे करके आप बहुत ही ज्यादा positive, confident, energetic और अपने आप में बहुत ही अच्छा मैसूस करते हैं. exercise करना आपको बहुत अच्छी नीन दे सकता है, ऐसा इसलिए है क्योंकि जब हम रोजाना workout करते तो हमारी जो सर्काडियन रिदम्स होती है, जो कि मारे सोने में में मदद करती है, वो ट्रैक पे आ जाती है. सोने के फाइदे अनेक है, इस पे अलड़ी एक विडियो बना है, आप उससे आई बटने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में जाकर चेक भी कर सकते हैं. इवें हमारी creative thinking भी बहुत जादा बढ़ जाती है, अगर हम रोजाना exercise करते हैं, या इवें अगर हम walk पे जाते हैं, क्योंकि उस ताइम हमारा focus हमारी body पे होता है, जिसे कि वो हमारी creative thinking को बढ़ाने में हमारी मदद करता है. क्या आपको ये fact मालूम है कि हर साल heart disease से, heart attack से basically 8.6 million महिलाएं मर जाती हैं. इसलिए American Heart Association के अनुसार ये माना गया है कि अगर आप रोजाना exercise करते हैं, तो आपका दिल बहुत ही जादा मजबूत बनता है और आपकी heart attack का खत्रा पी कम हो जाता है. अगर आप हार्ट पेशिंट है या फिर आपके परिवार या फामिली से अवकल में कोई भी heart disease से ग्रसित है, तो आप उस condition को diet और workout से treat कर सकते हैं. इस पर एक वीडियो बना है, हार्ट पेशिंट का diet chart, जो की लोगों ने काफी पसंद भी किया है, तो आप उस वीडियो को जरूर से जाके बेगे, आई बटन और डिस्क्रिप्शिं बोक्स मैंने लिंक पो छोड़तिया है. एक्सराइस करने से आप कम उम्र के लगते हो, स्किन बहुत ही अच्छी हो जाती है, चमकने लगती है, स्किन की टोन भी बहुत अच्छी हो जाती है, और चेहरे पर एक अलग सी ही रॉनक बनी रहती है. इसके अलावा यह भी है कि जब हम 30s और 40s के होने लगते हैं, तो हमारी हट्टिया और मासपेश कमजोर होने लगते हैं, पर अगर आप रोजाना एक्सराइस करते हैं, या फिर आपकी रूटीन में हमेशा से एक्सराइस शामिल है, तो आप देखेंगे कि अगर आप 30s और 40s क्रोस भी कर लोगे, तो भी आपकी मासपेश और हड़ी अमस बूथ ही रहती है, अगर आप जल्दी 30s के होने वाले हो, या फिर आप अपने यांग एज में हो, और अपने आपको फिट और हेल्दी बनाना चाहते हो, तो आपको रोजाना एक्सराइस करना शुरू कर दे करना चाहिए, specially weight training, या फिर आपको नहीं पसंद रहे तो आप योगा करे, वाकिंग करे, या कोई भी exercise करें, पर रोजाना वाकउट को जरूर से शामिल करें, या अगर रोजाना एक्सराइस करते है, तो अर्थ्राइटीस का भी खत्रा तल जाता है, और अर्थ्राइटीस स इस पे भी एक वीडियो बन चुकी है तो आप उसे भी जाके आई बटन ए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर से चेक करें अब आप ते इतने सारे बेनफिट्स एक्सराइस के तो जान ही है पर फिर भी लोग कहेंगे कि अरे यार हमारे बस तो टाइम ही नहीं है एक्सराइस करने का तो यह तो सिर्फ एक बहाना है दोस्तों क्योंकि एक्सराइस तो हम घर में भी कर सकते है ऐसा जरूरी नहीं कि हमें जिन ही जाना पड़े या कोई फिटनेस सेंटर की हेल्प लेनी पड़े अगर पन्ना से पीस मिनट भी एक्सराइस करते तो वह एनफ हो जाता है हमारी बोड़ी को फित और हैल्दी रखने के लिए जैसे कि आप कुछ सेट्स के कर लिए, प्लांक के कुछ सेट्स कर लिए, स्टार्टिंग में आपने कुछ रांसूरे नमस्कार के लिए कर लिए तो ऐसे आप मिक्स और माच करके अपने फेवरेट एक्सराइस को कर सकते हैं 15-20 मिनिट में आपको जादा समय भी नहीं लगे आपका मूड बूस्ट अप रहे का और आपको बहुत ही अच्छा मैसल होगा और पंदा से 20 मिनिट एक्सराइस करने के अलावा आपको चाहिए कि आप हर दिन वॉक पे जाए तो इतना ही बस काफी होता रहा इसलिए बहाने बहाने बनाना छोड़िए और आजी से हमारी कोई भी मदग चाहिए या फिर आपको योगा सेश्ट्स जोइन करने है या फिर आपको परसिल ट्रेंइग सेश्ट्स चाहिए या पर साइस डाये चाहिए तो आप ही इन सब चीजों के लिए हमें कॉंटाट कर सकते है हमारे सोचल मीडिया हांगल जो ही है अगर आपको वीडियो परसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दे और चानले को करते सब्सक्राइब बेल बटन की दबार दा कि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाएब अगर नहीं करते तो कब से शुरू करने वाले हैं वीडियो को जाद से जदा फ्रेंड और फ्रेंड और फामली सब्कल में शेयर करें तो मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में थक तक के लिए हेल्दी रहे खुश रहे